Welcome student हमने कल ब्रिटिश मंत्रिमंडल देखा था। आज हम ब्रिटिश मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री देखेंगे। मंत्रिमंडल ब्रिटेन की वास्तविक कार्यपालिका है, जैसा कि हम कल देख चुके हैं, और प्रधानमंत्री है, वो मंत्रिमंडल का प्रधान है। इस प्रकार प्रधानमंत्री शासन व्यवस्था का केंद्र है और उसकी स्थिति सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। शासन में प्रधानमंत्री की स्थिति इतनी महत्वपूर्ण और केंद्रीय है कि कुछ विचारकों ने तो ब्रिटेन के मंत्रिमंडलीय सरकार को प्रधानमंत्रीय सरकार कहना शुरू कर दिया। इसमें आर एच क्रॉसमैन ने कहा है, युद्धोत्तर काल में मंत्रिमंडलीय शासन प्रधानमंत्री शासन में परिणत हो गया। दिसंबर पंद्रह का जो नेट हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन आया था कि ब्रिटेन का मंत्रिमंडलीय शासन प्रधानमंत्री शासन में परिणत हो गया, ये किसने कहा है? तो इसमें है आर एच एस क्रॉसमैन। प्रधानमंत्री की नियुक्ति है, वो सम्राट के द्वारा की जाती है, लेकिन व्यवहार में मतलब सम्राट है वो अपनी इच्छा से किसी भी व्यक्ति को प्रधानमंत्री नहीं बना सकता, वरन जिसे लोक सदन में बहुमत हो उसी को प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाता है। यद्यपि अब तक ऐसे अवसर हुए हैं जब प्रधानमंत्री की नियुक्ति सम्राट के द्वारा अपने विवेक का प्रयोग करके भी की गई है, लेकिन यह परंपरा है कि जिसे लोक सदन में बहुमत होगा वही व्यक्ति प्रधानमंत्री बनेगा और प्रधानमंत्री के लिए संसद का सदस्य होना अनिवार्य है। यह परंपरा स्थापित हो गई है कि प्रधानमंत्री लोक सदन से ही होना चाहिए, लोकसभा से नहीं। यहाँ ध्यान दो, हमारे भारत में राज्यसभा लोकसभा किसी का भी मेंबर हो सकता है प्रधानमंत्री, और ब्रिटेन में लोक सदन का ही मेंबर होता है। ये परंपरा है। अब देखते हैं हम दिसंबर 2012 की नेट में एक क्वेश्चन आया था कि ब्रिटेन के पहले प्रधानमंत्री कौन थे। तो ब्रिटेन के पहले प्रधानमंत्री रॉबर्ट वॉलपोल थे। मैं लिख देती हूँ आपको, 1721 रॉबर्ट वॉलपोल।
प्रधानमंत्री पद की विशेषता यह है कि इसका कोई कानूनी आधार नहीं है। यह पद अनौपचारिक ही है। प्रधानमंत्री पद की स्थापना किसी कानून के आधार पर नहीं की गई, मतलब किसी अनुच्छेद, वहाँ पे लिखित संविधान तो है नहीं, किसी अनुच्छेद में उल्लेख नहीं है, वरन एक विकसित पद है। जब सम्राट जॉर्ज प्रथम ने कैबिनेट की बैठक में शामिल होना बंद कर दिया तो कैबिनेट को अध्यक्षता के लिए एक पदाधिकारी की आवश्यकता थी और ये पदाधिकारी कैबिनेट का प्रधान हो सकता था। इसी से प्रधानमंत्री पद का उदय हुआ। 1721 में नियुक्त वॉलपोल ब्रिटेन के प्रथम प्रधानमंत्री थे। इस पद का सर्वप्रथम उल्लेख, अब हम अगर यूँ बात करें कि वो तो उन्होंने वहाँ पे सिस्टम बना दिया, सम्राट जॉर्ज प्रथम ने मीटिंग्स में शामिल होना बंद कर दिया, तो जो कैबिनेट्स थी उन्होंने अपने में से एक प्रधान बना दिया, वॉलपोल को नियुक्त कर दिया। लेकिन इसको कानूनी रूप से इसका उल्लेख है वो 1878 ईस्वी में हुआ, जब लॉर्ड बीकन्सफील्ड ने बर्लिन संधि पर हस्ताक्षर करते हुए अपने आप को राजकोष का प्रथम लॉर्ड अर्थात इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कहकर हस्ताक्षर किए। कानून पहले हैं 1721 में और कानूनी रूप से 1878 के अंदर इसका उल्लेख हुआ है। 1934 में राजमुकुट के मंत्रियों से संबंधित कानून बना, जिसमें सबसे पहले प्रधानमंत्री व राजकोषीय के प्रथम लॉर्ड के पद को स्वीकार किया गया। अब 1878 तो उन्होंने साइन किया भी मैं हूँ पहला, मतलब मैं हूँ प्रधानमंत्री, और कानूनी रूप से इस पद को स्वीकृति है वो उन्नीस सौ चौंतीस उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर मिली है। राजमुकुट के मंत्रियों से संबंधित कानून बने थे उसके अंदर। अब प्रधानमंत्री को और क्या कहते हैं? राजकीय कोष के प्रथम लॉर्ड। ठीक, प्रधानमंत्री पद का कानूनी रूप से उल्लेख है राजकोषीय के प्रथम लॉर्ड। अब हम देखेंगे प्रधानमंत्री के कार्य और शक्तियाँ। प्रधानमंत्री का प्रमुख कार्य है मंत्रिमंडल का निर्माण करना। सम्राट के द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है और मंत्रिमंडल के सदस्यों की जो नियुक्ति है वो प्रधानमंत्री के परामर्श से सम्राट के द्वारा की जाती है।
जहाँ तक वास्तविकता का संबंध है, मंत्रियों की नियुक्ति में सम्राट का कोई हाथ नहीं होता। प्रधानमंत्री जिन किन्हीं व्यक्तियों को मंत्री पद पर नियुक्त करने की सिफारिश करता है, सम्राट उसे स्वीकार कर लेता है। प्रधान मंत्रियों की नियुक्ति में पूर्ण पूर्ण जो शक्ति है वो प्रधानमंत्री के पास ही होती है। सम्राट तो नाम मात्र है कि वो उनकी नियुक्ति करेंगे। प्रधान मंत्रिमंडल का कार्य संचालन। प्रधानमंत्री केवल मंत्रिमंडल की नियुक्ति ही नहीं करता, उनकी समस्त कार्यवाहियों का संचालन भी करता है। मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्षता करता है, कार्य विधियों पर नियंत्रण करता है। प्रत्येक मंत्री किसी मुख्य प्रस्ताव को प्रस्तुत करने से पहले प्रधानमंत्री की राय लेता है। प्रधानमंत्री उन्हें मार्गदर्शन और पथ प्रदर्शक करता है। मंत्रिमंडल का अंत। कानून के अनुसार मंत्रियों को पदच्युत करने का अधिकार तो सम्राट को है, लेकिन व्यवहार में यह परंपरा स्थापित हो गई है कि इस अधिकार का प्रयोग प्रधानमंत्री की मंत्रणा पर करेगा। प्रधानमंत्री को अधिकार है कि वह अपने एक या अधिक सहयोगियों को पद से हटा सके, पदच्युत कर सकता है, या पूरे मंत्रिमंडल का ही अंत कर सकता है, या प्रधानमंत्री स्वयं त्याग पत्र दे तो उसे पूरे मंत्रिमंडल का त्याग पत्र माना जाएगा। तो इस प्रकार प्रधानमंत्री है वो मंत्रिमंडल के केंद्र बिंदु है, वह उसके निर्माण, उसके जीवन और उसके अंत करने की केंद्रीय स्थिति में है। शासन पर नियंत्रण। सिद्धांतों में देखें तो देश का जो शासन प्रमुख है वो सम्राट है, लेकिन व्यवहार में शासन प्रमुख के सभी अधिकारों का प्रयोग प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। शासन पर सर्वोच्च नियंत्रण रखने हेतु उसके द्वारा शासन के विभिन्न विभागों में समन्वय स्थापित किया जाता है। उसके द्वारा ये कार्य विभिन्न विभागों के मंत्रियों में मध्यस्थता करते हुए और विभिन्न विभागों को आदेश निर्देश देते हुए किया जाता है। राजकीय सम्मान प्रदान करने का कार्य सम्राट के द्वारा प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर ही किया जाता है और प्रधानमंत्री के परामर्श पर अन्य राजदूत, न्यायाधीश, विभागीय प्रमुखगण, गवर्नर्स आदि की नियुक्ति की जाती है। परराष्ट्र संबंधों का संचालन।
प्रधानमंत्री का एक महत्वपूर्ण अधिकार और कार्य है परराष्ट्र संबंधों का संचालन। मतलब दूसरे राष्ट्रों के साथ संबंधों का संचालन है, वो प्रधानमंत्री के द्वारा ही किया जाता है। दूसरे देशों के साथ किए जाने वाले महत्वपूर्ण समझौतों पर ब्रिटेन की ओर से परराष्ट्र मंत्री के द्वारा नहीं, वरन प्रधानमंत्री के द्वारा ही हस्ताक्षर किए जाते हैं। लोक सदन का नेतृत्व। लोक सदन में बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री पद मिलता है और उसके द्वारा शासन प्रमुख के साथ साथ लोक सदन के नेता के रूप में भी कार्य किया जाता है। प्रधानमंत्री अपने मंत्रियों के साथ साथ संसद में संपूर्ण व्यवस्थापन कार्यों का संचालन करता है। व्यवस्थापन के संबंध में नीति निर्माण कर संसद का पथ प्रदर्शन करता है। मंत्रिमंडल और सम्राट के बीच की कड़ी। प्रधानमंत्री सम्राट का मुख्य परामर्शदाता और मंत्रिमंडल और सम्राट के बीच की कड़ी है। मंत्रिमंडल के निश्चयों और शासन संबंधी अन्य निर्णयों की सूचना प्रधानमंत्री सम्राट को देता है। इसके संबंध में सम्राट द्वारा किए गए परामर्श को वह मंत्रिमंडल तक पहुंचाता है। अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में ब्रिटेन का प्रतिनिधित्व। राजनीतिक, आर्थिक, अन्य महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में ब्रिटेन का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री के द्वारा ही किया जाता है। उन्नीस सौ उनतीस में मैकडोनाल्ड में अमेरिका राष्ट्रपति हूवर के साथ साथ बार बार वार्तालाप करके इंग्लैंड और अमेरिका के बीच संबंध स्थापन में प्रशंसनीय कार्य किए जा सकते हैं। इंग्लैंड ने हिटलर से वार्तालाप कर म्यूनिख समझौते पर हिटलर के हस्ताक्षर करवाए थे। अब है राष्ट्रमंडलीय देशों के साथ संबंध। ब्रिटिश प्रधानमंत्री का यह भी कार्य है कि वह राष्ट्रमंडलीय देशों से संपर्क स्थापित रखे और महत्वपूर्ण विषयों में उससे संबंधित परामर्श लेता रहे। 1973 के आरंभ में ब्रिटेन के द्वारा यूरोपीय आर्थिक समुदाय की जो सदस्यता प्राप्त की गई, उसके लिए ब्रिटिश प्रधानमंत्री हैरल्ड विल्सन और एडवर्ड हीथ के द्वारा अनेक बार राष्ट्रमंडलीय देशों से संपर्क स्थापित किया गया।
प्रधानमंत्री है वो राष्ट्र का नायक है। इन सब के अतिरिक्त एक तथ्य है जो प्रधानमंत्री को ब्रिटिश राजनीति में सर्वाधिक महत्वपूर्ण बना देता है, वो ये है कि वर्तमान समय में सामान्य निर्वाचन प्रधानमंत्री का ही निर्वाचन होता है, क्योंकि ब्रिटेन में द्विदलीय व्यवस्था है तो प्रधानमंत्री के चेहरे को देख के ही दल को मत मिलते हैं, इसीलिए उसे राष्ट्र का नायक समझा जाता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल का प्रधान है, संसद का नेता है और सामान्य नीतियों से संबंधित विषयों में सम्राट के विचार विनिमय का माध्यम है।